नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। आज रात को 80 साल बाद दिखेगा पौष पूर्णिमा का चांद, चार राशियों की लगेगी लॉटरी। दोस्तों, आज 17 जनवरी को है पूर्णिमा का दिन, वह भी पौष पूर्णिमा का, जो कि साल की सबसे पहली और प्रथम पूर्णिमा कहलाती है। पंचांग के अनुसार पौष मास की शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि को पौष पूर्णिमा कहते हैं। पौष पूर्णिमा के दिन व्रत रखने, चंद्रमा और माता लक्ष्मी जी की पूजा करने का विधान है। दोस्तों, बता दें कि पूर्णिमा के दिन चंद्रमा और माता लक्ष्मी जी की पूजा से धन, दौलत और सुख में वृद्धि होती है। भगवान सत्यनारायण की कथा और पूजा भी होती है, इससे शुभता और सौभाग्य बढ़ता है। सत्यनारायण भगवान को श्री हरि विष्णु का अवतार मानते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि हिंदू कैलेंडर के अनुसार पौष मास की शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि का प्रारंभ यानी कि 17 जनवरी, आज 17 जनवरी दिन सोमवार को सुबह तीन बजकर अठारह मिनट पर हो रहा है और यह पूर्णिमा तिथि 18 जनवरी दिन मंगलवार को प्रातः पाँच बजकर सत्रह मिनट तक रहेगी। पूर्णिमा की चंद्रमा का उदय 17 जनवरी को होगा। इसी दिन पूर्णिमा व्रत भी रखा जाएगा। दोस्तों, खास बात यह है कि इस पूर्णिमा के दिन निकलने वाला चांद 80 सालों के बाद सबसे बड़ा और चमकीला चांद रहने वाला है। दोस्तों, खास बात यह है कि पौष पूर्णिमा पर सर्वार्थ सिद्ध योग बन रहा है। जी हाँ दोस्तों, इस दिन सर्वार्थ सिद्ध योग 24 घंटे तक रहेगा। दोस्तों, बताना चाहेंगे कि पौष मास की पूर्णिमा को मोक्ष की कामना रखने वालों के लिए बहुत ही शुभ माना जाता है, क्योंकि पौष पूर्णिमा के साथ ही माघ महीने की शुरुआत होती है और दोस्तों, माघ महीने में किए जाने वाले स्नान की शुरुआत पौष पूर्णिमा से ही हो जाती है। शास्त्रों में इसको लेकर काफी ज्यादा मान्यता है कि जो व्यक्ति इस दिन विधि पूर्वक प्रातःकाल स्नान करता है उसे मोक्ष की प्राप्ति होती है। वह जन्म मृत्यु के चक्कर से कोसों दूर चला जाता है, यानी कि उसे मुक्ति मिल जाती है। इस दिन से कोई भी शुभ कार्य करना काफी अच्छा माना जाता है। दोस्तों, यदि आप इस दिन का लाभ उठाना चाहते हैं तो पूर्णिमा के दिन सुबह जल्दी उठकर नित्य कर्मों से निवृत्त होकर स्नान करें। इसके बाद अपने इष्ट देव की पूजा करें। इंद्र और महालक्ष्मी जी की पूजा करते हुए दीपक भी एक जरूर जलाएं। माँ लक्ष्मी जी की पूजा में गंध पुष्प का इस्तेमाल करें। ब्राह्मणों को खीर का भोजन जरूर कराएं, कराएं। हलवा पूड़ी का भोजन कराएं। उन्हें दान दक्षिणा देकर विदा करें। माता लक्ष्मी जी की प्राप्ति के लिए इस व्रत को विशेष रूप से महिलाएं रखती हैं। इस दिन पूरी रात जागकर जो भगवान का ध्यान करते हैं उन्हें धन संपत्ति की प्राप्ति होती है। रात के वक्त चंद्रमा को अर्घ देने के बाद ही इस दिन खाना खाया, खाना खाए जाने का महत्व है। पौष पूर्णिमा के दिन जो भी व्यक्ति वासुदेव प्रतिमा को घी से नहलाता है और अपने शरीर पर सरसों का तेल या सुगंधित वस्तुओं से युक्त जल स्नान करता है, साथ ही भगवान विष्णु जी के मंत्रों के साथ प्रतिमा का पूजन करता है, वह अत्यंत सुखों को प्राप्त करता है। उस व्यक्ति को जीवन में हर तरह का लाभ मिलता है।
दोस्तों, संयोग देखें कि यह पौष पूर्णिमा सोमवार के दिन पड़ रही है, जिसकी वजह से इसे सोमवारी पूर्णिमा के नाम से भी जाना जा रहा है। और दोस्तों, सोमवार जैसे कि आप जानते कि भगवान भोलेनाथ हर हर महादेव शंभु, कैलाश शंभु का दिन कहलाता है। ऐसे में दोस्तों, सोमवार का दिन साल की सबसे बड़ी पूर्णिमा यानी कि पौष पूर्णिमा की तिथि सर्वार्थ सिद्ध योग का पड़ना, ये सारे ही संयोग एक बड़ा महासंयोग बना रहे हैं, जो कि कुछ राशि वालों के लिए अब किस्मत चमका सकते हैं। दोस्तों, इन राशि वाले लोगों को भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की असीम कृपा प्राप्त होने वाली है। तो आखिर ये राशियाँ कौन सी हैं, इन्हें क्या लाभ देखने को मिलेगा, आज इस वीडियो में हम आपको बताएँगे। तो आपसे अनुरोध है कि वीडियो को आप बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहली जो राशि आती है वो है यहाँ पर कन्या राशि। जी हाँ, कन्या राशि की आपको बताना चाहेंगे कि इन राशि वाले लोगों का अब आने वाला समय बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहने वाला है। आपकी किस्मत अब चमकने वाली है। कन्या राशि को अब माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी की असीम कृपा दृष्टि आपके ऊपर रहेगी। अब आप अपने जीवन में दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे। लॉटरी लगने की संभावना शत प्रतिशत बनी हुई है। लॉटरी और इनकम में आपको ज़बरदस्त फ़ायदा देखने को मिलेगा। अभी तक अगर आपको लॉटरी सट्टा में भाग्य में साथ नहीं मिल पा रहा था तो आज निश्चित तौर पर मिलेगा। आकस्मिक रूप से धन का लाभ होगा। ज़मीन प्रॉपर्टी का सौदा कर सकते हैं, मित्रों से मुलाकात कर सकते हैं और साथ ही अपने रिश्तेदारों से भी आपको कोई शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी। विदेश जाकर अच्छा खासा धन लाभ कमाने का अवसर और मौका मिलता नज़र आएगा। साथ ही बता दें दोस्तों कि इस समय आप के जीवन साथी से अच्छे संबंध होंगे। जीवन साथी के साथ खूबसूरत वक्त और टाइम बिताते नज़र आएँगे। मीठी मीठी बातें करते नज़र आएँगे तो वहीं प्रेम जीवन में भी खुशियाँ बरसेंगी। लव पार्टनर को कुछ गिफ्ट और उपहार देंगे और उन्हें मनाने, मनाते नज़र आएँगे। अगर कोई प्रोमिस किए थे पहले तो उसकी प्रोमिस उस प्रोमिस को पूरा करते नज़र आएँगे। ज्वेलरी से संबंधित चीज़ें खरीदने का वादा कर सकते हैं और आप अपने घर परिवार की बड़ी जिम्मेदारियाँ निभाने में सक्षम रहेंगे। अनेक जगहों से धन लाभ के योग बन रहे हैं। अब अगली यानी जो दूसरी जो राशि आती है जिसकी लॉटरी लगने वाली है, वो है यहाँ पर दोस्तों बता दे तुला राशि। तुला राशि के जातकों, अब आपकी किस्मत बहुत तेज़ी से चमकेगी क्योंकि माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा दृष्टि आपके ऊपर बरसेगी। जी हाँ बता दें कि विशेष रूप से आज, विशेष रूप से बहुत ही आज के दिन आपको लाभ मिलने वाला है। आकस्मिक रूप से धन का लाभ होगा। कोर्ट कचहरी के मामलों में आपको विजय प्राप्ति होगी। मित्रों का सहयोग प्राप्त होगा। विदेश जाकर आप कोई नए बिज़नेस, व्यापार और नौकरी करने का महत्वपूर्ण मौका मिलेगा। साथ ही नौकरी में भी आपको पदोन्नत के साथ साथ सैलरी में वृद्धि होगी। बड़े अधिकारियों से आपके संबंध बेहतर होंगे और साथ ही इसमें आपके पड़ोसियों के साथ संबंध भी बेहतर होंगे। कामयाबी के शिखर पर रहेंगे। भाग्य आपका सातवें आसमान पर रहेगा। आप इसमें अचानक धन का लाभ कमा पाएँगे। जो अभी तक आपको कामयाबी नहीं मिल पा रही थी, उस क्षेत्र में आपको कामयाबी प्राप्त होगी। समाज में मान सम्मान बढ़ेगा और साथ ही इसमें बड़े भाई बहनों का आपको सहयोग प्राप्त होता नज़र आएगा।
जीवन साथी के साथ संबंध आपके बेहतर होंगे और मधुर होंगे। अगली यानी जो तीसरी जो राशि है जिसकी लॉटरी लगने वाली है, वो है यहाँ पर दोस्तों बता दे मकर राशि। जी हाँ मकर राशि के जातकों बता दे कि आज आपकी लॉटरी लग सकती है। आप अपने घर परिवार के सुख साधनों में वृद्धि करेंगे, कोई आकस्मिक रूप से धन का लाभ होगा, बैंकिंग के क्षेत्र से आपका लोन वगैरह मंजूर हो सकता है। साथ ही वित्तीय मामलों में सुधार होगा और आर्थिक रूप से मज़बूत रहेंगे। बिज़नेस व्यापार में कोई महत्वपूर्ण डील फाइनल हो सकती है, रुका हुआ फंसा धन प्राप्त होगा, शेयर मार्केटिंग के क्षेत्र में लाभ होगा, ज़मीन प्रॉपर्टी में अच्छा खासा मुनाफा प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही बता दें कि इसमें आप के जीवन साथी से संबंध बेहतर होंगे, मधुर होंगे, संतान प्राप्ति के प्रबल योग बनेंगे, संतान की कामयाबी से आपका मन काफ़ी प्रसन्न रहेगा। जीवन साथी कंधे से कंधे मिलाकर चलेंगे, पढ़ाई लिखाई के क्षेत्र में आपका फोकस बना रहेगा, स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों से मुक्ति मिलेगी। कोई बीमारी में अगर खर्च हो रहे थे धन तो अब उसमें कमी देखने को मिलेगी। मान प्रतिष्ठा लोगों के साथ उठना बैठना होगा और इसमें यात्राओं के योग बन रहे हैं। माँ लक्ष्मी कृपा से अब आपके घर में खुशियों का संचार होने वाला है। अब अगली यानी जो चौथी जो राशि आती है जिसकी लॉटरी लगने वाली है वो है यहाँ पर दोस्तों बता दे यहाँ पर मिथुन राशि। जी हाँ, मिथुन राशि आपको बता दे कि आज रात को 80 साल बाद दिखने वाला ये बेहद खूबसूरत चांद, इस पौष पूर्णिमा का चांद यानी कि बहुत ही ज्यादा लकी इन चार राशियों के लिए रहेगा। इन चार राशियों में से एक है मिथुन राशि। मिथुन राशि के आपको बता दें कि यानी आपकी किस्मत अब दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की करेगी। आकस्मिक रूप से धन का लाभ होगा और आप इसमें जो भी निर्णय लेंगे, जो भी डिसीजन लेंगे, सफलता आपको जरूर मिलेगी। अब कामयाबी आपके कदम चूमेगी। इसमें आप प्रेम जीवन में खुशियां बरसाएंगे। प्रेम संबंधों में निखार और मजबूती आएगी। घर में शुभ मंगल धार्मिक कार्यों का आयोजन हो सकता है। धर्म कर्म के कार्यों में आपकी रुचि बढ़ेगी। अनेक जगहों से आपको धन लाभ के योग बन रहे हैं। जीवन में चली आ रही परेशानी अब आपकी खत्म होने वाली है। अब आप दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे। धन के लिए जो अभी तक आप भटक रहे थे अब आपको भटकना नहीं पड़ेगा। भगवती लक्ष्मी कृपा से इन चार राशियों के लिए अब बेहद अवसर आने वाला है और अच्छा अवसर आने वाला है। तो दोस्तों ये चार राशियां ऐसी हैं जिनकी लॉटरी लगने की संभावना शत प्रतिशत बनी हुई है। दोस्तों कमेंट में जरूर लिखेगा जय माँ लक्ष्मी। साथ ही वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय माँ लक्ष्मी।